हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाईए और जितना होसा के वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा नक्षत्र 27 मीडिया की अध्भु प्रस्तती जोतिश दिशा सत्य की राहा नमस्कार शिर्किष्णा शिरादे स्वागत आपका देखने जोतिश दिशा सत्य की रहा मैं हूँ आपका दोस्त शीर संतो संतोशी एक खास जानकारी हम आपको दे रहे हैं आज हम अक्सर अपने मुबाइल फोन की स्क्रीन पर लैप टॉप की स्क्रीन पर अपने प्री देवी देवताओं की तस्वीरे लगा लेते हैं उनका नाम लगा लेते हैं तमाम तरह से भाव हमारा शुद्ध होता है भाव हमारा पवित्र होता है कि हम इश्वर की तरफ अपने आपको ले कर जाते हैं अपनी आस्था अपने विश्वास को हम अपने भागी के लिए कैश करते हैं तो इस शुद्ध भाव इस शुभ भाव से हम साई बाबा की राम की किशन की दुर्गा की गनेश की कुछ लोग ममी बापा की उतकर कुष्छ नोग अपने च्यत्री मug면 मढप कहीं का कोई हो मजिद माजार गर्द्वाराँ कुछ भी हो हर कोई करता है अपने अपने हिसाब से करता है हर कोई करता है हमने मुस्कान की की है मुस्कुराने की की है क्योंकि हसना हसाना सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है आप जितना मुस्कुराएंगे मुस्कान आपके ओटों पर उतना ही रहेगा खैर विशेप पर आते हैं तो देवी देवताओं की तस्वीरें फोटोज मंद्र या इस तरह का वाल पेपर या कवर फोटो लगाना कहां तक शुद्ध या शुब है कवर फोटो से याद आया कि हम अक्सर अपने फेस्बुक प्रोफाइल पर फेस्बुक के कवर पर वाटसब पर भी भगवान के देवी देवताओं की तस्वीरे लगा देते हैं लेकिन हम अबोध इस बात से अनिभिग्यू रहते हैं कि हम खुद को भगवान बना दिये या भगवान को अपने जैसा बना रहे हैं हम मूर्ख इस बात को नहीं समझते हैं हम आप सबको मूर्ख नहीं कह रहे हम खुद को भी मूर्ख कह रहे हम भी जब तक नहीं जानते थे तब तक मूर्खी तो थे ये दिव कि हमें हमने आज तक आस्था को प्रदर्शन का विशय नहीं बनाया है हमने ये कभी नहीं किया है कि हम इसको प्रदर्शित करें कि हम कितने बड़े पुजारी हैं कितने बड़े हैं फैर मैं इस पर भी आऊंगा बहुत लंबी स्पीच इस पर भी दे सकते हैं तो कहां तक ये शुब है कहां तक ये अशुब है ये जानना बहुत जरूरी है देखिए एक बात हमेशा याद रखिएगा हम कभी भी शक्तियों का प्रदर्शन न करें शक्तियों का प्रदर्शन यह अगर शुभ माना जा सकता है तो आप भगवान का भी प्रदर्शन करिए प्रदार मंत्री जी के आर्स पास जितने भी सुरक्षा कवच आप देखते हैं उनमें किसी के हाथों में आप नहीं देखते होंगे कि विपन दिखता है वो अलग से अंदर से कहीं ब्रीफ केस में कुछ कहीं कुछ आपको पता चलेगा कभी भी सुप्रिम पावर का प्रदर्शन आप नहीं पाएंगे तभी ओ सुप्रिम पावर है आपके देवी देवता आपकी शक्ति हैं आपकी पकड़ हैं आपकी पहचान हैं आपकी आपका सब कुछ है आप उनको प्रदर्शित कैसे कर सकते हैं नमबर एक पहली चीज कभी भी देवी देवताओं की तस्वीरें किसी भी रूप में आप प्रदर्शन न करें उन्हें मंदिर और अपनी आत्मा में ही रहने दें यही हम सब के लिए शुब होगा दुर्गा औशधाले खोल दिये दुर्गा जी की फोटो लगा दिये इसके बाद दुर्गा औशधाले के औशधियों में से उसमें साजी चीजे उनकी फोटो वाले रैपर में आप डाल रहे हैं रैपर फिक रहा है पैरों के नीचे आ रहा है अब बाला जी का नाम वो भाव हर जगह पैरों की नीचे पड़ रहा है खाटू से आम मिठाई वाले खोल दिये अब खाटू से आम हर लोगों की मिठाई के उसमें जा रहे हैं हर जगह जा रहे हैं आप समझिए आप सब सोचिए इस समयम आपके दिमाग को चलाना चाहते हैं आप चिलाएए दिमाग अपना घुमाईए आपने देवी देवता की फोटो अपने फेस्बुक के प्रफाइल पर लगा दिया अब आपके प्रति जो जैसा भाव रख रहा वो देवी देवताओं के साथ भाव जोड़ाग नहीं जोड़ा है आपके पती भी जोड़ रहे है आपकी पत्नी भी जोड़ रही है फोटो वही है न आपकी प्रेमी आपकी प्रेमी का भी वही जोड़ रहे है भाव देवी देवता का लगा दिया संकर जी का लगा दिया गेशन जी का लगा दिया राधा जी का लगा दिया गनेश जी का रहा है हमें बदलना है क्या है आप अपने प्रफाइल पर फोटो लगा करके हमें बदलना या आप खुद को बदलने की कोशिश कर रही है कर रहे है क्यों लगाया है फोटो देवी देवताओं का कि उनके उनके उनका जो मूल अस्थान है वो हुरदय है वो हुरदय है एक प्रशंग वाओ जी सुनाते हैं हमको बहुत पहले एक पति-पत्नी थे पत्नी खुब पूजा करती थी संख बजाके घंडी बजाके तिन भर भगवान का नाम स्त्रोत्र जाप चालीसा पाठ हर एक चीज 24 घंडेक जैसे वही काम ही था बस पूजा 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 पतिदेव सब काम करते थे रोज ताने उलाहने देते थी कि आप तो पूजा पाट नहीं करते हैं पता नहीं कैसे संस्कार आपके हैं कोई ऐसे भी रहता है क्या पुजापाट करना चाहिए हमें देखी ऐसे वैसे ठीक है करन भी करते हैं कर रही हो तुम ठीक है करो क्या दिखते है वो खुब बुलाहने देती थे एक दिन की बात है पती कुछ निद्रा में थे पत्नी अपना नित्र क्रियाओं किसे निवृत्त हो करके अपने संध्याबंदन में लगने वाली थी कि पत्नी के मुख से राम शब्द निकला पत्नी चौकी मुस्कुराई काम में लग गई जब ये उठे और उठने के बाद अपने नित्र क्याओं में निवृत्त होने के निमृत्त बिश्तर का परित्याग किया पत्नी की कुटिल मुस्कान देखकर पूछे कि क्या बात है आज सुबह सुबह बड़े प्रशन्न मुद्रा में हो बोली आज एक राज पता चल गया एक राज से पता चल गया बोली क्या बोली आप कहते हैं कि आप तो पुजा पार्ट नहीं करते आप करम करते हैं तो आज आपके मुख से राम शब्द कैसे सोते समय निकला पति अवाक पति अचंभित पति के मुख से एक वाक के निकलता है कि क्या क्या राम निकल गए राम निकल गए समझिएगा क्या राम निकल गए शरीर से निकल के चले गए कहीं और इतना कहने के साथ उन्होंने अपने प्राण त्याग दी मित्रों कहने का उदेश और सार ये है कि हमें जो हमारी भक्ती है वो हमारी शक्ती होती है शक्ती प्रदर्शन का कोई विशे नहीं है शक्ती जरूरत पढ़ने पे दिखनी चाहिए कि आप कितने ताकत वर रहे है आपका भाग ये कभी आपको पराजित ना कर सके, आपका दुरभाग ये आपके करीब ना आ सके, आप अंतरिक बल के साथ अपनी शक्तियों को अपने देवी देवताओं को आपने अंतरिक बल के साथ जोड के रखिएगा, काम्याभी मिलेगी, काम्याभी मिलेगी, तो आज के बाद एक प्रण कर लीजी आप लोग कि कभी अब आप लोग देवी देवताओं की तस्वीरें देवी देवताओं का फोटो चित्र किसी भी रूप में जोड़ेंगे नहीं नाम के साथ ना फोन के साथ हमने सब खुल के बताया है कि आप अगर फोटो लगाते हैं तो कोई आपके पास आपके साथ जो भाव रखता है आप जो कर्म गंदा बुरा 24 घंटे कोई अच्छा काम तो करता रही है बुरा करते हैं तो उस देवी देवताओं के साथ वो भी प्रदर्शन का पात्रणा बनाई बहुत बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद अपनी संस्कृत की रक्षा करिए अपने धर्म की रक्षा करिए अपने मन की रक्षा करिए भारत वर्ष को सुद्रण बनाई बहुत धन्यवाद नमस्कार जैसी राथ हमें अपना प्यार द अधिक जौनकारी वो अपॉंट्मेंट के लिए संपर्क करें डबल लाइन 10291850 और डबल लाइन डबल लाइन 02400 डबल लाइन के लाइन हैं के लाइन के लाइन डबल लाइन दोचानोर्बल लाइन अधिक जौनकारी वो वींठल